नमस्कार, ओम शांति। दोस्तों, एक बार फिर से आपका मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप ही के अपने कार्यक्रम ज्ञान से भरे इस कार्यक्रम में Gyanoday संतोष दीदी के संग। कहते हैं कि जो व्यक्ति दूसरों के केवल अवगुण देखता है, दोष देखता है, वह व्यक्ति कभी भी जीवन में सफल नहीं हो पाता है। और जो व्यक्ति दूसरों के अवगुण न देखकर केवल उनके गुणों को देखता है, उनके गुणों को ही ग्रहण करता है, ऐसा व्यक्ति ही एक महान मानव कहलाता है। और इसके विपरीत जो व्यक्ति केवल और केवल दूसरों के दोष को देखने में, उनके पर चिंतन में, आलोचना करने में, निंदा करने में ही अपने अमूल्य समय को बर्बाद करता है, ऐसा व्यक्ति समाज में कभी भी सम्मान की दृष्टि को प्राप्त नहीं कर पाता। तो आज के इस एपिसोड में हम जानेंगे कि दोष दृष्टि क्या है और कैसे हम हमेशा जीवन के अंदर दूसरों के गुणों को देखें और जीवन में ग्रहण करें, कैसे अपने आप को इस दोष भरे वातावरण से स्वयं को बचा सके। इस विषय पर प्रकाश डालने के लिए एक बार फिर से हमारे बीच में मौजूद हैं आदरणीय संतोष दीदी जी। दीदी, आपका आज के इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है। ओम शांति।
ओम शांति।
दीदी, आज हम एक ऐसी बीमारी की बात करेंगे जिसका नाम है दोष दृष्टि। हमें बचपन से ही सिखाया जाता है कि हमें किसी के अवगुण नहीं देखने हैं, सबसे हमें गुण उठाने हैं, लेकिन बावजूद भी इसके यदि किसी में दस गुण भी होंगे लेकिन उसके एक अवगुण का जो चिंतन है वो मन में घूमता ही रहता है, घूमता ही रहता है। दस गुण उसके नजर नहीं आते लेकिन वो एक बात मन में खटकती रहती है। फिर हमें सिखाया भी जाता है कि नहीं, ये चीज़ आपके लिए हानिकारक है, आप नहीं सोचिए ऐसा, लेकिन फिर भी हम वशीभूत हो जाते हैं। हमें ज्ञान जो जीवन में मिलता है, ईश्वर का ज्ञान जब हमें प्राप्त होता है, तब हम धीरे-धीरे इन चीज़ों से मुक्त भी हो जाते हैं और हमारे जीवन में अंतर भी आ जाता है। तो सबसे पहले मैं ये जानना चाहती हूँ कि एक ज्ञानी और अज्ञानी के जीवन में अंतर किस तरीके से आ जाता है?
दूसरे का अवगुण देख करके चिंतन चलता है।
उसको कंट्रोल नहीं कर सकते हैं, ये भी तो बड़ा अवगुण है।
जी।
दूसरों के अवगुणों का चिंतन करना कोई गुण नहीं होता है। ज्ञानी और अज्ञानी में यही अंतर होता है। ज्ञानी जो है वो खुद को देखता है और अज्ञानी जो है वो दूसरों को देखता है। घर में दो चीजें होती है, एक होता है आईना और एक होती है बारी विंडो। तो आज क्या विंडो में किसको देखा जाता है? बाहर देखा जाता है और आईने में खुद को देखा जाता है। उसी प्रकार जीवन में हम देखते हैं कि आजकल लोगों को विंडो में देखने की बहुत आदत है, बाहर दूसरों को देखने की आदत है, पर आईने में देख के अपने मुखड़े के ऊपर कौन सा दाग है वो हटाने की उनके पास फुर्सत नहीं।
जी। बिल्कुल सही कहा।
स्वदर्शन और स्वचिंतन के लिए उनके पास फुर्सत नहीं। और ज्ञानी जो है वो दूसरों को न देख करके खुद को देखता है, खुद को चेक करता है और उसके अंदर जो दोष है उस दोष को निकालने का वो पुरुषार्थ करता है। और अज्ञानी जो है वो क्या करता है, अपना समय बर्बाद करता रहता है और ज्ञानी अपने समय को सफल करता रहता है। क्योंकि ज्ञानी के अंदर ज्ञान होने के कारण, उसका ज्ञान का तीसरा नेत्र खुला होने के कारण वो किसी के दोषों को नहीं देखता है, परंतु सर्व के गुणों को देखता है। उसके जीवन का लक्ष्य ज्ञानी का रहता है कि मुझे सर्वगुण संपन्न बनना है। तो कहा जाता है जैसा लक्ष्य रखेंगे वैसा तुम्हारा दृष्टिकोण बनेगा। तो उसकी दृष्टि गुणग्राही होने के कारण वो सभी के गुण देखता है, क्योंकि उसे सर्व से गुण लेने हैं।
जी।
जैसे हम दत्तात्रेय का देखते हैं, दत्तात्रेय ने ते बारह गुरु किए, कुत्ते को भी गुरु किया तो पेड़ को भी गुरु किया, सब में से गुरु करना मना गुण उठाना।
जी।
तो उसी प्रकार हमारे जीवन में जब ये लक्ष्य रहता है कि मुझे सर्वगुण संपन्न बनना है, तो हमको सबके गुण ही दिखाई पड़ते हैं, अवगुण किसी का दिखाई नहीं पड़ता है।
जी।
परंतु जब ये लक्ष्य नहीं रहता है, अज्ञानियों को ये लक्ष्य नहीं रहता है कि हमारे को अपने अंदर वो दिव्य गुण धारण करने हैं, लक्ष्य न होने के कारण वो दूसरों के अवगुण देखते रहते। ये दोनों में बड़ा महान अंतर, दृष्टि में महान अंतर है। उनकी गुणग्राही दृष्टि होती है ज्ञानियों की, और अज्ञानियों की अवगुणग्राही दृष्टि होती है।
जी।
ये फर्क रहता है।
ये बहुत अच्छी बात आपने बताई है कि एक ज्ञानी और अज्ञानी के जीवन में क्या अंतर है कि वो व्यक्ति ज्ञान मार्ग में व्यक्ति स्व का चिंतन करता है, अपनी कमियों को ढूंढ करके उनका निदान करता है, अपनी उन्नति की ओर अग्रसर रहता है। ये बहुत अच्छी बात बताई है। और जैसे कि आपने बताया कि जो अज्ञानी व्यक्ति है, जो दूसरों के दोष देखता है, अवगुण देखता है, तो ना केवल वो अपना समय बर्बाद करता है, बल्कि मुझे लगता है कि वो दूसरों का भी समय बर्बाद करता है, क्योंकि वो ऐसे व्यक्तियों की लोगों के बीच में बुराई करेगा, चर्चा करेगा, आलोचना करेगा।
चर्चा करेगा, चर्चा करेगा, निंदा करेगा।
आ, मैं ये जानना चाहती हूँ कि इसके अलावा और क्या-क्या वो नुकसान स्वयं के लिए और दूसरों के लिए पैदा कर देता है।
एक तो आपने खुद ही बताया कि उसका समय बर्बाद होता है, उसका आत्मिक बल भी खलास होता है, क्योंकि किसी की भी निंदा करना, किसी के अवगुण का चिंतन करना, उसका वर्णन करना, ये पाप कर्म।
जी। जी।
तो उससे आत्मा जो है वो कमजोर बनती है और वो सदैव दूसरों को देखता रहता है, दूसरों के अवगुणों को देखता है, इसीलिए उसकी मनसा शक्ति भी खलास होती, व्यर्थ सोचने के आदती हो जाता है। और वो व्यक्ति सामने नहीं होगा तो भी अंदर ही अंदर उसके लिए वो व्यर्थ सोचता रहेगा।
जी।
हमारे भारत में ऐसा कहा जाता है कि जब चंद्र ग्रहण या सूर्य ग्रहण लगता है तो बड़े लोग हमको समझाते थे कि आप उनको खुली आंखों से देखना नहीं।
जी बिल्कुल।
अभी वो तो हमें धार्मिक रीति से बताते थे अपने हिसाब से कि तुम अगर ग्रहण को देखेंगे तो तुम्हें ग्रहण लग जाएगा, परंतु अभी साइंस ने भी ये प्रूव किया है कि अगर हम खुली आंखों से ग्रहण को देखते हैं तो उसकी ऐसी किरणें पड़ती है जिससे हमारी दृष्टि खराब होती है। तो जो दूसरों के दोष देखता है उसका जो तीसरा ज्ञान का नेत्र है उसकी दृष्टि खराब हो जाती है और दृष्टि उसकी दृष्टि की चमक कम हो जाती है, उसके चेहरे की चमक कम हो जाती है।
बिल्कुल।
और जितना जितना वो दूसरों की बुराइयों को देखता है और उसका चिंतन करता है, वो न चाहते भी उसके अंदर आ जाती है।
जी।
तो इसीलिए उसका तो बहुत बड़ा नुकसान होता है। सामने वाला बुराई करके नुकसान कर रहा है और ये उसकी बुराई का चिंतन करके नुकसान कर रहा है।
जी बिल्कुल।
उससे ज्यादा जो चिंतन करता है उसका नुकसान होता है। और जब भी वो औरों के पास वर्णन करता है तो सामने वालों का भी समय और शक्ति वेस्ट जाती है। तो इसीलिए हमारा काम ये है कि चोर से नफरत नहीं करनी चाहिए, चोरी से नफरत करनी चाहिए।
चोरी से करनी चाहिए, बिल्कुल।
क्योंकि क्या है, जब उसका चिंतन करते अवगुण देखते हैं तो उसके लिए नफरत आती है।
जी।
तो नफरत आने के कारण क्या होता है, उसके लिए नफरत या घृणा जब भी हमारे अंदर आती है तो हम उसको कभी भी प्रेम नहीं दे सकते।
जी।
जो प्रेम दे नहीं सकता है वो प्रेम पा भी नहीं सकता है, जो प्रेम नहीं दे सकता है वो सहयोग भी नहीं दे सकता है।
जी।
तो वो व्यक्ति ना किसी को स्नेह दे सकेगा, ना किसी से स्नेह ले सकेगा, ना किसी को सहयोग दे सकेगा, ना किसी से सहयोग ले सकेगा।
बिल्कुल।
परंतु उसके अलावा अगर वो सामने वाले के गुण देखता है, गुण देखने से खुशी होती है और अवगुण देखने से नफरत आती है।
जी।
और जैसा जैसा हम दूसरे का गुण गुण का चिंतन करते हैं तो क्या है, हमारे अंदर उस गुण की आप ही प्रवेशता होती जाती है, हम उस गुण को सहज धारण कर सकते हैं।
जी।
तो इसीलिए हमें अपनी दृष्टि को गुणग्राही रखना चाहिए, इससे हमारे को खुशी मिलती है।
जी।
तो हमेशा कहा जाता है कि अगर आपको हर्षित रहना है, हंसमुखी बनना पड़ेगा आपको। उसके लिए हंस का क्या काम होता है? हंस हमेशा क्या करता है? पत्थर फेंक देता है, मोती चुगता है। तो उसी प्रकार गुण और अवगुण, अवगुण पत्थर है, गुण मोती है। तो हम किसी को भी देखते हैं तो उसके हमारे को गुण उठाने हैं।
जी।
तो जो हंसमुखी बन करके चलता है वो सदैव खुश रहता है, और जो हंसमुखी बन के नहीं चलता है, बगुला बन करके चलता है, वो हमेशा दुखी रहता है।
जी।
और खुद भी दुखी रहता है और दूसरों को भी वो दुखी करता है। और आप देखो, हम भक्ति मार्ग में भगवान को कहते थे कि भगवान तुम हमारे अवगुण चित्त पर नहीं धरना। तो हमें खुद को देखना चाहिए कि हम तो नहीं किसी के अवगुण चित्त पर धरते, हम तो नहीं किसी की बुराई चित्त पर धरते हैं।
जी।
आज कोई घर में से समझो झाड़ू निकाल रहा है आपके सामने वाला, झाड़ू निकालने के बाद आप क्या करेंगे? आप क्या कहेंगे, भाई इधर आ, मेरे घर में ये कचरा फेंक, ऐसा कभी बोलेंगे?
जी।
अगर भूल से भी किसी के घर से थोड़ा भी कचरा आ जाता है तो हम उसकी बेल बजाते हैं, भाई तुमने क्या समझा, हमारे घर में क्यों कचरा फेंक रहे?
हम्म, बिल्कुल।
तो जैसा ये स्थूल कचरा कोई भी किसी का लेने को तैयार नहीं है, वैसा ये अवगुण कचरा है। और जिसके अंदर वो अवगुण है वो उस कचरे को निकालना चाहता है। अभी वो परेशान है उस कचरे से, उसकी बदबू ही है कचरे की, उसको निकालने के लिए परेशान है, और हम उसको खुशी से अपने अंदर स्वीकार करने के लिए तैयार हैं।
जी। बिल्कुल।
तो इसको ज्ञान कहेंगे या अज्ञान कहेंगे?
जी। बिल्कुल, हम ही खुद ही डस्टबिन बन बन जाते हैं।
डस्टबिन बन जाते हैं।
बिल्कुल।
तो इसीलिए हमें हमेशा ये देखना चाहिए कि सामने वाले के अंदर कौन सी खूबी है, कौन सी विशेषता है, क्योंकि जिस समय हम औरों की अच्छाई देखते हैं तो हम इष्ट बन जाते हैं, परंतु जिस समय हम औरों की बुराई देखते हैं तो हम दुष्ट बन जाते हैं।
जी। जी।
तो दुष्ट को कोई भी प्यार नहीं करेगा, इष्ट को सब प्यार करते हैं। आज देवी देवताओं को सब प्यार करते हैं, सबके इष्ट बन के बैठे हुए हैं। उसके बाद परमपिता परमात्मा को सब कितना प्यार से याद करते हैं हर एक धर्म वाले, क्योंकि वो निर्दोष,
बिल्कुल।
जी।
तो इसीलिए हमारे को हमारी दृष्टि को हमेशा निर्दोष रखना चाहिए, हमारी दृष्टि को कभी भी खराब नहीं करना चाहिए।
ना केवल हम बाहरी दुनिया की तो क्या बात करें, हम अपने घर परिवारों में भी देखते हैं, लेकिन दोष दिखते हुए भी यदि हम सामने वाले को कहते भी हैं कि आप अपनी ये आदत को सुधारिए, ये ठीक नहीं है, तो सामने वाले में कहीं ना कहीं अहंकार आ जाता है कि मुझे क्यों बताया जा रहा है, मुझे क्यों सिखाया जा रहा है। तो वो वहाँ से एक रिलेशन टूटना शुरू हो जाता है कि आ, फिर ये बात आती है कि आप अपने तो दोष देख लीजिए, फिर आपस में एक दूसरे के प्रति जो है नकारात्मकता की भावना और भी ज़्यादा पैदा हो जाती है। हमारी भावना तो अच्छी थी कि उसका फलाने सामने वाले का दोष जो है ख़त्म हो जाए, वो दोष मुक्त हो जाए, लेकिन फिर भी अपने दोष को वो स्वीकार नहीं कर पा रहा है। ऐसे में फिर हम क्या करें?
अहंकार के कारण, बॉडी कॉन्शियस के कारण, देहाभिमान के कारण आज हर एक मनुष्य अपनी प्रशंसा सुनना चाहता है।
जी।
उसको आदत पड़ गई प्रशंसा सुनने की। आज आप अच्छी बात बताएंगे तो उनको खराब लगती है, उनको अच्छा नहीं लगता है।
जी।
परंतु आप उसको बात बताओ, परंतु थोड़ा मिठास से बताओ।
जी।
आपको किसी को भी सिखाना है तो आपके बोलने से वो नहीं सीखेगा, परंतु आप अपने अंदर अगर उस गुण को धारण कर लेंगे, आज सहनशीलता का ही गुण है।
जी।
और सामने वाले को बहुत क्रोध आता है और हम उसको बोलेंगे तुम क्रोध नहीं करो तो छोड़ेगा नहीं। परंतु समझो एक व्यक्ति बहुत जोर से चिल्ला रहा है और हम उसके सामने एकदम शांति से बात कर रहे हैं, तो उसको आप ही शर्म आती है और वो क्या करता है, उसको छोड़ने का प्रयत्न करता है।
जी।
तो बात यहाँ ये हो जाती है कि एक व्यक्ति की बुराई देख करके दूसरे दूसरे लोग अपनी अच्छाई छोड़ देते, इसके कारण वो सामने वाले को नहीं सुधार सकते हैं।
जी।
परंतु अगर हम जीवन में ये लक्ष्य रखते हैं कि कोई कितना भी बुरा होगा, परंतु हमें हमारी अच्छाई कभी भी छोड़नी नहीं है, हमें उसके साथ स्नेह रखना है, उसके साथ प्यार रखना।
आजकल क्योंकि आ, हर जगह हर व्यक्ति दूसरों के दोष देखने में और फैलाने में लगा हुआ है, जैसे हमने चर्चा भी की है, ऐसे में हम स्वयं को सुरक्षित कैसे रखें? क्योंकि कोई आता है हमारे पास बैठ जाता है और वो उसकी चर्चा करनी शुरू करेगा, कब एक घंटा बीत गया, कब दो घंटा बीत गया मालूम नहीं पड़ता है। वो व्यक्ति अंदर ही अंदर सोचता है कि ये व्यक्ति कब उठे, मैं उठूं और ये बात यहीं खत्म हो, उसकी हिम्मत भी नहीं पड़ती है। लेकिन अब अपने आप को कैसे सुरक्षित रखें, कैसे बचाएं अपने आप को?
देखो बहने, ये जो अटपटी बातें होती है ना, ये जो फालतू बातें होती है ना, इसकी बुराई उसकी बुराई, जिसको चुगली बोलते हैं, निंदा बोलते हैं, तो ये बड़े नमक मसाले वाली बातें होती है, मिर्च मसाले वाली।
जी। जी, जी, जी। जी।
तो जैसा चने भुगरे को मिर्च मसाला लगाते तो खाने को मजा आता है ना, तो वैसा ही सुनने वालों को मजा आता है, इसीलिए लोग आके फालतू बातें करते हैं, वो ऐसा है, वो ऐसा है, वो ऐसा है।
जी। जी।
परंतु अगर हम इसमें इंटरेस्ट नहीं लेते हैं, हमारे को इंटरेस्ट नहीं है, तो वो हमको नहीं सुना सकता है। पर हम उसको अच्छा फिर क्या हुआ, फिर उसके बाद क्या हुआ, फिर उसके जैसा कि हम कथा सुन रहे हैं, हाँ हम कथा सुन रहे हैं, फिर हम भी थोड़ा उसमें मिर्च मसाला लगा देते हैं, वो तो है ही ऐसा, हमने भी अनुभव किया है, उसका तो ऐसा ही संस्कार है, वो तो सबके साथ ऐसा व्यवहार करता है, आपके साथ किया तो क्या है, आपको क्या पता उसने हमारे साथ क्या क्या किया है, समझा।
हम्म। हम ही बढ़ावा दे रहे हैं। जी। जी। हम्म। जी।
ये थोड़ा भी अगर हमने बोलना चालू कर दिया तो उनको चोर आ जाता है, तो फिर टाइम का कहाँ से मालूम पड़ेगा कितने घंटे हो गए और कितने मास हो गए।
जी।
हाँ, ये कोई एक दो दिन बात नहीं चलती, ओ अंत तक चलती रहती है बातें।
जी। जी, जी, जी।
फलाने ने ऐसा कर दिया, उसने ऐसा कर दिया, उसने ऐसा कर दिया। छोटी बात को बड़ा बढ़ा करके इतना लंबा कर देते हैं, उसको फुल स्टॉप लगाने की उनके अंदर शक्ति नहीं होती है।
जी, जी।
तो इसीलिए हमारे को तो ये ध्यान में रखना चाहिए कि कोई फालतू बातें करता है, जिस समय वो सामने वाले की निंदा करता है ना, तो हमको उस समय उसकी विशेषताएं सुनाना चालू करना चाहिए कि आपको पता नहीं है उस व्यक्ति में ये ये विशेषताएं भी है।
जी।
वो एक समय तो आपको ये भी बोल देगा कि आप उसकी पास खातरी कर रहे हैं, हाँ ये भी जरूर बोलेगा, परंतु वो सुन लो, हर्जा नहीं है, परंतु उसकी जो विशेषताएं वो उसको बताओ और उसको भी समझाओ प्यार से कि आप भी अगर विशेषताएं देखेंगे तो आप में भी वो विशेषताएं आएंगी।
हाँ, जी, जी। ऐसा भी होता है।
कमी तो किसमें नहीं होती है, परंतु कमी को ऐसा फैला करके खुद कमजोर बनने की क्या जरूरत, क्योंकि कमी को फैलाना माना खुद कमजोर बनना, खुद की दिव्यता को हम नष्ट कर रहे हैं, ये तो ऐसा हो जाता है ना।
जी। बिल्कुल।
तो ये समझा सकते हैं हम उनको,
एक एक दोष जो होता है वो आदमी गलती खुद करता है और दोषारोपण दूसरों पे करता है, परिस्थितियों पे करता है, हालातों पर दोषारोपण करता है, भाग्य व्यक्तियों पर करता है, भाग्य पर करता है, ईश्वर पर भी कर देता है कि तुम दोषी हो।
व्यक्तियों पर करता है, जरूर करता है।
तो ऐसे में वो निसंदेह अपना नुकसान तो कर ही रहा है। मुझे लगता है ऐसे में अज्ञान के बादल उसके चारों ओर घिर जाते हैं। ऐसे में वो अपने आप को कैसे निकाले?
आज ब्लड प्रेशर भी होगा ना किसी को, बोला देखो मेरे को ब्लड प्रेशर थोड़ा ही था, ये फलानी व्यक्ति है ना, इसने मेरे को ब्लड प्रेशर कर दिया, मेरे को टेंशन था ही नहीं, इसने मेरे को टेंशन क्रिएट कर दिया।
जी। बिल्कुल सही कहा।
अभी कोई किसी को कुछ कर नहीं सकता है, मेरे कर्मों का सारा खेल। उसने अगर कुछ भी बोला तो मैं मेरा ब्लड प्रेशर चढ़ाने की मुझे क्या जरूरत है, उसका प्रेशर तो चढ़ा हुआ है, मेरा भी प्रेशर मैंने चढ़ा लिया।
जी।
ये तो बेसमझाई है ना मेरी। तो जिस समय हमें ये मालूम पड़ जाता है कि वो व्यक्ति या परिस्थिति, कहते परिस्थिति के कारण परिस्थिति ऐसी आ गई, वैसे मेरी स्थिति बहुत अच्छी है बहन जी, परंतु जब परिस्थिति आती है ना, परिस्थिति ऐसी खराब थी जो मेरी स्थिति खराब हो गई, तो इसका मतलब तुम परिस्थिति के गुलाम, परिस्थिति के अधीन है।
जी। बिल्कुल।
देखो, एक है स्वस्थिति और दूसरी है परिस्थिति। स्वस्थिति जो है वो अंदर से आती है, परिस्थिति बाहर से आती है। तो दोनों के आने के रास्ते अलग अलग है।
जी।
एक का अंदर से स्वस्थिति का, परिस्थिति का बाहर से है, तो दोनों का टकराव होने का तो संभव नहीं है ना। परंतु हम लोग क्या करते हैं, जो स्वस्थिति के लिए समय और शक्तियां देनी चाहिए वो हम परिस्थिति में लगा देते हैं, जिसके कारण टकराव होता है।
बिल्कुल सही कहा। बिल्कुल।
तो हमें ये हमेशा ध्यान में रखना चाहिए, परिस्थिति माना दूसरे की स्थिति, दूसरे की वातावरण की जो भी जो भी स्थिति है वो परिस्थिति पर की है और स्वस्थिति मेरी है।
जी।
पर के लिए मुझे मेरी प्रॉपर्टी को नष्ट नहीं करना। तो जब भी हम ये लक्ष्य रखते हैं ना, तो हम अपनी स्थिति को ठीक रख सकते हैं। आज देखो बहन, कोई हाल है, समझो यही हाल है, यहाँ पर कोई बदबू आ रही है, एक छोटी सी आप अगर अगरबत्ती भी जला देंगे ना तो क्या होता है, चारों तरफ उसका सुवास फैल जाता है।
खुशबू आ जाती।
अगरबत्ती कभी ये कंप्लेन नहीं करती है कि वहां पर बदबू ही थी इसीलिए मेरी खुशबू नहीं फैली।
हम्म।
अभी अगरबत्ती ये मनुष्य की रचना है, अगरबत्ती में वो शक्ति है, वो परिस्थिति के ऊपर विजय पा लेती है, बदबू को हटा के खुशबू फैला सकती है। आप और हम तो चेतन मनुष्य हैं, हम क्यों नहीं परिस्थिति को बदली कर सकते?
बिल्कुल सही कहा।
तो परिस्थिति को दोष देने के बजाय हम अपनी अच्छाई से परिस्थिति को बदली कर सकते हैं। भगवान को भी दोष देने की जरूरत नहीं है, भगवान तो हमें अच्छा रास्ता बताता है, परंतु हम अगर उल्टे रास्ते पर से चलते, उल्टे रास्ते पर चलते हैं तो इसमें किसका दोष है? हमारे कर्मों का दोष है ना।
जी।
तो जब तक हमें ये रियलाइज नहीं होता है कि जो भी मुझे सहन करना पड़ता है, जो भी मुझे भोगना पड़ता है, जो भी मेरे को शारीरिक तकलीफ आती है या मानसिक तकलीफ आती है, ये मैंने ही बोया हुआ है जो मेरे सामने आ रहा है।
जी।
तो जब तक हम खुद को दोषी नहीं ठहराते हैं तब तक हम कभी भी सुधर भी नहीं सकते और सुखी भी नहीं हो सकते हैं और किसी को सुखी कर भी नहीं सकते हैं।
जी।
तो यही ज्ञानी अज्ञानी में बड़ा फर्क है। अज्ञानी यही धंधा करता है दोष देने का, और ज्ञानी जो है वो औरों को दोष मुक्त बना के खुद को दोषी ठहरा के खुद को चेंज कर सकता है।
सदा काल के लिए हम खुश कैसे रहें, ये थोड़े से उपाय हमको बताइए।
देखो, हमने आपको ये तो एक तो ये बता दिया हंसमुखी बन के चलो, सर्व के गुण देखो।
जी।
दूसरा, हमेशा ये ध्यान में रखो कि मुझे झुकना है, निर, निर्माणता को धारण करो। तो जितना जितना हमारे में निर्माणता आती जाती है, निर्माणता समझते हैं ना, झुकना, तो जितना जितना हम खुद झुकते जाते हैं उतना उतना क्या होता है, हम हमारे अंदर परिवर्तन आता है और हमारे को सर्व स्नेह करते हैं, प्यार करते हैं और सहयोग करते हैं।
झुकना।
जब हम झुक जाते हैं किसी भी बात में या किसी बात को मान लेते हैं, कोई भी बात होती है, समझो आपस में कुछ हुआ, अनबन हुआ और मान लिया हमने, अगर मान लिया तो क्या होता है, वो झगड़ा मिट जाता है, शांति हो जाती है, और नहीं तो बात बढ़ती जाती है, हम परिस्थिति और ही लंबी खींचते जाते हैं, वातावरण को और ही खराब करते जाते हैं।
जी।
वातावरण को अच्छा बनाने के लिए और खुद को सेफ रखने के लिए एक तो हमको सहनशील बनना है, दूसरा हमारे को कोई भी बात होवे उसको तुरंत फिनिश कर देना चाहिए, वहीं उसको लंबा खींचना नहीं चाहिए, ये ध्यान में रखना चाहिए।
जी।
और निर्माण बन करके और ही सामने वाले को अगर सॉरी बोल देंगे ना, बात पूरी हो जाती। परंतु आज ये दो बातें बोलने में, सॉरी या थैंक्स, ये बोलने में लोगों को बहुत तकलीफ होती है, अहंकार आता है।
बिल्कुल, अहंकार सामने आता है।
आज देखो हमारे को कोई मदद करता है, अगर हम उसको थैंक्स बोल देते हैं तो उसको खुशी होती है ना कि इसको कदर है मेरी, परंतु आप करेंगे ही नहीं तो उसको क्या लगेगा।
जी।
दूसरा नहीं बोलेगा तो हम डिस्टर्ब होते हैं, पर हम दूसरे को बोलने को तैयार नहीं होते। तो थोड़ी नम्रता, अगर हमारे नम्रता से ये फायदा होता है, हम सॉरी भी बोल सकते हैं और उनको ये भी कर सकते हैं, थैंक्स भी बोल सकते हैं, शुक्रिया बोल सकते हैं।
जी।
सामने वाले को शुक्रिया बोलेंगे तो सामने वाला खुश हो जाता है, चलो हमने इनको मदद किया तो इनको हमारी कदर है।
जी।
और अगर हम भूल करके उनको सॉरी बोल देते हैं तो वो बात उधर ही पूरी हो जाती, फिनिश हो जाती, जीवन सुखी बन जाता है। ऐसा है।
ये तो आपने कितनी अच्छी बात बताई है कि दो शब्दों में ही जीवन कितनी खूबसूरत बन सकती है और कितनी सहज बन सकती है, सॉरी और थैंक्स। और आज जैसे आपने बताया कि सॉरी और थैंक्स बोलने में अहंकार सामने आ जाता है, ये बिल्कुल सत्य बात है कि आदमी के लिए उसका अहंकार ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो गया आज के टाइम में।
हाँ।
तो आज आपने इतनी अच्छी चर्चा की है और कैसे हम डिफेक्ट्स को ख़त्म करके परफेक्ट बन सकते हैं, कितनी अच्छी अच्छी बातें आज आपने हमको बताई हैं। दीदी आपका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। ओम शांति।
ओम शांति।
दर्शकों, दोष दृष्टि एक ऐसी खतरनाक और भयंकर बीमारी है जो व्यक्ति को उसके पतन की ओर ले ही जाती है। और दोष दृष्टि रखना, दूसरों की कमियों को देखना, दूसरों के नुक्स निकालना, ये एक ऐसी बीमारी है जो व्यक्ति को कभी भी सुख नहीं देती है, उसको एक कर्म बंधन में बांध देती है। और जहां व्यक्ति स्वयं के दोष को देखता है, उन्हें सुधारता है, वो व्यक्ति अपने कर्म बंधनों से मुक्त हो जाता है।
और इसके विपरीत जब व्यक्ति केवल और केवल अपने जीवन में आलोचना करता है, दूसरों के डिफेक्ट्स, कमियों पर ही उसका ध्यान रहता है, ऐसा व्यक्ति समाज में भी कभी सम्माननीय दृष्टि नहीं रख पाता। इसलिए बहुत जरूरी है कि अपने अंदर झांकना, अपनी कमियों को दूर करना, स्वयं के चरित्र को निखारना, यही वास्तव में हमारे जीवन का लक्ष्य होना चाहिए ताकि हम संपूर्णता को प्राप्त कर सकें। आज का ये एपिसोड हम यहीं समाप्त करते हैं। फिर से आपसे रूबरू होंगे एक नए विषय को लेकर के। दीजिए इजाजत। नमस्कार, ओम शांति।